निर्मल के लईए, खालस के लईए, अर्थ एक है, कोई फरक नहीं जो साथगरू नानक देव जी ने निर्मल पंथ रंब कीता, निर्मल तों पाव उजल जिस दे विच पापां दी, अउग्णां दी, विश्यां वकारां दी, ते पखंडां दी, दूई दवैत दी मैल नहीं ऐसा उत्तम, ऐसा निर्मल पंथ जो साथगरू नानक देव जी ने प्रारंब कीता सी इस विच शामल होन दी, जो मर्यादा साथगरू नानक देव जी ने आप प्रारंब कीती उसदा जिकरवी पाई साथपाई गुरुदास जी करदे ने चरन तोई रहरास कार चरनामर्त सिखां पी लाया चरन तोई रहरीत वर्त के पाव के गुरु महराज जी की हजूरी वेच जिसवी प्रेमी ने जिसवी शर्दावान ने आके सिखी दी दात मंगी महराज आप जी का सिख बना लाओ ता चरन तोई रहरीत वर्ता के चरनामर्त सिखां पी लाया आपने पर्म बबारक चर्णा दी शो प्रापत जाल जिसनु चर्णा मरत दा नाम दिता गया जिसनु चर्ण पाहुल किया गया ओ पामन अमरत चर्ण पाहुल दे रूप विच साथ गुरु नानक देव जी ने गुर सिखानू पी लाया शकाया है ये मर्यादा अरंब कीती ते चर्ण पाहुल दी दात देन उपरांत बेद कतेब अगोचरा वाही गुरु गुर सब्द सुनाया ओ प्रमातमा जो बेदा कतेबा दी पाहुचतों परे है ओ सदे ब्यानत नामा विच्चों पर मुख शरोमणी नाम वाही गुरु जो है ए गुरमंतर दी दात बख्शी असी इतिहास पढ़िये सानू पर तक ता औरते सपष्ट रूप विच ए पता लगेगा के साथगुरु नानक देव जी के समें तो अराम्ब होई ए मरजादा नौवास रूपा विच्चता जियोंदी त्यों ही चल दी रही सी ते दसमें पात्षा जी के वकत वी सतारां सो शपंजा बिक्रमी सोडां सो नड़नमे एसवी दी विसाखी तो पहलां तक एही मरजादा काइम रही के चरण तो ए रहरास कर चरणामर्त सिखां पीलाया चरण पाहुल दी दात बख्शश करके चरणामर्त शिका के सत्गरू सचे पात्षा जी शरदालू प्रेमिया जगे आसुआनू गुर्शिखी दी दात बख्शश कर दे और अपने पामन मुखार बेंदतों नाम दी दात आप सत्गरू जी बख्श दे दसमें पात्षा स्रीगरू गोबिन संग साहब जी जान दे हान के हुन साथे स्रीरक जमेतों बाद अगला स्रीरक जमा ग्यारवें रूप विच होर कोई नहीं आवेगा शब्द रूप सत्गरू स्रीगरू गरंत सहब जी गुर्ता गदी ते सुबा आये मान होन गे एजेडी चरण पाहुल दी मरजादा है अगा नहीं चाल सकेगी ते एक खाल सा पंथ दी सिरिजना करनी तान कलगी तर पात्षा जी के परम प्वित्र चेतदा कोई अचन चेती संकलप नहीं सी जा यों कह लईे के कुछ समेदी लम्मी सोच दा नतीजा नहीं सी बलके एक आरज तुरूं अकाल पुर्ख वाहिगरू दे दर्तों लेके आए प्रमात्मा दा खास हुकम सी इस दे बारे कलगी तर पात्षा जी ने अपनी पामन बाणी बचितर नाटक दे विच सारे ए बचन फुर्मान कीते ने के जदों अकाल पुर्ख वाहिगरू जी ने सानू इस संसारते पे जणदी तियारी कीती बचन कीता हुकम कीता सी के जाओ संसारते हुकम सी के मैं अपना सुत तोहे निवाज्जा पंथ प्रचर करबे कहु साज्जा जाहे तहां ते तर्म चलाए एक बुद्ध करन ते लोक हटाए मैं अपने पुत्तर दे ताउरते वड़िया के तु आनू पेज रहां ते एक खास पंथ नू पर चलत करन वास्थे पंथ दा परचार करन वास्थे पंथ सज्जन वास्थे पेज रहां जाओ संसारते जाके तर्म चलाओ ते माड़ी करमा तों लोकानों हटाओ ते कलगी तर पात्षा जी फुर्मान कर देने के जदो मैं नू अकाल पुरुख जी ने एह हुकम कीता सी ता ओस वकत ठाड पयो मैं जोर कर बचन कहा सिर ने आए पंथ चले तब जगत मैं जब तुम करहो सहाई हे अकाल पुरुख वाहिगरू जी माराज कहिंदे के ठाड पयो मैं जोर कर प्रकाश रूप जोत रूप वाहिगरू के जी के सनमुख मैं हथ जोड के खड़ा होया बचन कहा सिर ने आए सिर चुका के सीस निवा के निमरता दे सैथ बेंती रूप ए बचन केया पंथ चले तब जगत मैं जब तुम करहो सहाई महराज जेस पंथनों पर चलत करन दा हुकम दे के आप जी पेज रहे हो जगत विच ये पंथ ताँ चलेगा जद आप जी किरपा करके सहाई को होवो मेरी सहाईता करो अपने साच ये पंथ दी सहाईता करो ताँ ये पंथ जेड़ा है जगत विच चलेगा अरंब होवेगा पर चलत होवेगा ते चड़ दी कलाविच विच्रेगा यूँ खालसा पंथ दी सिरजनादा कार्ज अकाल पुर्ख वाहे गुरू दे वल्लों खासता उरते लाई जिम्मेवारी नू नाल लेके साथ गुरू जी इस संसार सागर विच प्रगट होए ने एस बचन नू आप जी ने कई वेर फुर्मान कीता एक वार नहीं सरबलो दे विच वी आप जी ने एक परम पवित्तर बचन कीते ने काल पुर्ख की आग्या पायकार प्रगट पयो रूप मनवर को अकाल पुर्ख वाहि गुरू जी की आग्या दे नाल इस रिष्ट मुनिया तरमी पुर्शादा जेडा पंथ है खाल सा पंथ ए प्रगट होए या इस से तरह बचन कीते के खाल सा अकाल पुर्ख की फाउज प्रगट यो खाल सा प्रमातम की माउज एक खालसा अकाल पुर्ख वाहिग्रू दी फाउज है ओ वाहिग्रू जो राजियां सिर राजा है महराजियां सिर माराजा है पात्षाह सिर पात्षाह है राजिन को राजा महराजिन को महराजा ऐसो राज शोड और दूज़ा कौन ते आई है ओस स्रेश्ट आत उत्तम सर्भ श्रोमनी महराजे दी फाउज है ए अकाल प्रुखदा खाल सा ते प्रमातम की माउज पाव प्रमातमा दी माउज प्रमातमा दी इच्छा देनाल वाहे गुरू के खास हुकम देनाल ए खाल सा जगत विच परगट हुया जदोना देड़ दी तरती ते साच खांड तखत स्री अबचल नगर हजूर सहीब विखे स्री गुरू गरंथ सहीब जीनों गुर्ता गदी दे उपर सुबाई मान की तैकल गी तर पाथशा जीने ओधों में ये बचन कहे के आग्या पई अकाल की तभी चलायो पंथ सब सिखन को हुकम है गुरू मानियो गरंथ सो वार वार गुरू के उचारण कीते इनना बचनातों पली पाथ सपष्ट है के स्रीयकाल पुर्ख वाहे गुरू दे उचेचे बचन दे नाल सथगरू कलगी तर पाथशा जीने एक हालसा पंथदी सिर्जना कीती है एदे तो पहला सथगरा की लम्मी तपस्या है लम्मी का लणा है मैं ज्यादा विस्थार विचना जामा क्योंके जो सथगरू जी ने अमरत वेले तक तसभ विखे पावन स्री मुखवाक बक्षिश कीता है सूखम जाई कथा विचार आपा इस दे वी करनी है ते आज वैसाख दी संगरांदा दिहारा हून करके तानसाथ गुरू अरजन देव जी ने बारह महा विच विसाख महिनेदा जो उपदेश देता है आपा ओधी वी विचार करनी है ते समे सिर आपा समापती वी करनी है मैं ता संखेप विची बेंती करां इतिहास ता संगता जान दियां इने पर ओस इतिहास नू मुर्तों चेते कर दियां गुरू के गुण गाइन करद वास्ते इतिहासक देन ते ओस इतिहास नू दोहरोणा जरूरी बन आउंदा है के एस अस्थान ते सत्गुरू सच्चे पाथशा जी ने विसाखी दे दिन 1699-1715 बिकरमी बाउत वड़ा संगता दा एकाठ बलाया सी आप महारेवी ब्यांत संगता आया कर दिया सांते सत्गुरा ने उचेचे हुकम नामें पेज़के वी संगता बलाया सी परे दर्बार वेच तलवार दी तारते सत्गुरू सच्चे पाथशा जी ने एक सीस दी मंग कीती सी यके बाद दीगरे इकला दूजा तीजा यव पांच सीस सत्ग्रू सच्चे पाथशा जी ने ले सन गुर्मुख प्यारे पाई दया सिंग जी, पाई तर्म सिंग जी, पाई हिम्मत सिंग जी, पाई मुखकम सिंग जी, पाई साहिब सिंग जी, जिना दे नामा नाल पहला सिंग अखर नई सी, किसे दे नाल राम, किसे दे नाम नाल चंद, किसे दे नाम नाल दास लागरिया सी, इनना गुर्मखा प्यारयाने जो के वक्खो वक्रे अस्थाना तो आए सन हिंदोस्तान दे विच्चों कलगी तर पादशा जी दी दलकार ते आपने सीस गुर्चरणा विच पेट कीते सन साथगरू जी ने सीस तेग दी तार लंगाए और आपनी महान आतम समरथा द्वारा साथगुर मेरा सर्ब प्रतपले साथगुर मेरा मार जी वाले फिर उनना पंजागुर सिखा नो जीवन दान बक्षिश कीता सी खंडे की पाहल पांज बाणियां पढ़के साथगुरू ग्रीबन वाजी ने तियार कीती माता जीतो जी ने विच पता से पाये सान ओ खंडे बाटे दा अमरत तियार करके साथगुर जी ने उनना पंजा सिंगा नो शकाया सी चरण पाहल दी जगा ते खंडे की पाहल तियार कीती चरणा मरत दी जगा ते खंडे बाटे दा अमरत साथ गुरू सच्चे पाथशाई ने तियार करके पंजानू शकाया पंजानू सेंग नाम बक्षे पांच ककारी रहत बक्षश कीते ते नमी रहत मर जादा जो है ओ ध्रड कराई के हुनतों यू रहत मर जादा खाल सा पंथ दी होवेगी ते फिर इस तों उपरंत उनना गुर सिखानू आपने प्यारे कह के संबोदत कीता के ए मेरे प्यारे ने पंज प्यारे संस्ता यू हो दे विच आई ते फिर उनना पंजादे कोड़ों सब तों पहला कलगी तर पातशाजी ने आप खंडे बाटे दा अमरत पान कीता ते इस चलाई रहत मर जादा विच पहला आप परपक होके फिर समुची संगत प्रती ए हुकम जारी कीता सी के प्रथम रहत जह जान खंडे की पाहल शके सोई सिंग परदान और ना पाहल जो लए ते फिर इह अधकार भी जारी कर देता के रहत सहत जह पांचों मिले माम सुरूप सो देखा हो पले सिख पंचन मेह मेरो वासा पूर्ण करो तरह जह आसा पांच सिंग अमरत जो देवे ता को सिर तर शक पुन पून मेल पांचों रहत जो पाख है ता को मन मेह दिर्ड कर राख है होन तो चरण पाहल दी मरजादा जेड़ी है एसनू पूर्ण विश्राम ए अगे नहीं चलेगी होन खंडे बाटे की पाहल शकनी होवेगी गुर सिखी मंडल विच दाखल होन लई ते ए खंडे की पाहल खंडे बाटे का अमरत पांच प्यारे सहबान शकौन गे पांच प्यारे ही गुर मंतर दी मूल मंतर दी नाम दी दात बक्षश करन गे ए अधकार यों सत्गरू जी ने पांच प्यारे सहबान दे सपुर्द कर देता सदा सदा दे वास्ते जदों सत्गरू नानिक देव जी ता चरण पाहल मर्यादा दे नाल नाल, गुर सिक्था दे आपस विछ मेलन वेले धा जो बोलत पर चलत कीता सी ओसी पएरी पेना, राणा रंक बराबरी पंवना जगवरता आया, सेख आपस विच एक दूजे नू मिलन वेले पैरी पैना कई दे, केबल कई दे नहीं, बलके एक दूजे दे चरण सपर्श करया वी कर दे सान यो महराज जी ने राणा रंक बराबरी कर देती, सार या नू एक बराबर कीता है तेहोन जदो सत्गुरू जी ने खंडे की पाहल त्यार कर शकाई खाल सा पंथ साजे है ता पैरी पैना तजकर मते, वाहि गुरू जी की कैं फटे ओ पैरी पैना दी रीती जेडी सी, ओ भी सत्गुरा ने त्याग दिती रोक दिती सी हुकम जारी कर दित्ता सी के आगे आवत सिंग जो पावै वाहि गुरू की फटे बुलावै सिख जदो आपस विच मिलनगे सिंग, ता वाहि गुरू जी का खाल सा वाहि गुरू जी की फटे बलाउनगे ए मरजादा कलगी तर पाथशा जी ने परपाक कीती सो आज दा एपागा परिया दिहाडा सतारा सो शपंजा बिकरमी सोडा सुन लिन्ने में ईस्वी जदो साथ गुरू जी ने एस अस्थान ते खाल सा पांथ दी सरजना कीती पांज का कारी रैत बक्षी, अमरत वेले दा पांज बाणिया दा नेतनेम परपाक कीता स्रेष्ट गुणा विच आपने खाल से नू परपाक कीता और यों गुरू का खाल सा गुरू की किरपा नल गुरू का लाडला नादी पुत्तर बनेया ते समा आउन ते एस खाल सा पंथ नू साथगरू गरीब नवाज जी ने माता साहिब देव काउर जी की चोली विच पाके तेनानू खाल सा पंथ दे माता जी होन दा मान बक्षश कीता यों ए तखत सरी केसगर साहिब जी की परंपवित्तर तरती खाल सा जी की जनम पुम्मी है तानन साथ गुरू गोबिन संग महरा सच्चे पाथशा खालसा जी के पिता जी हन तानन माता साहिब देव काउर जी खालसा जी के सतकार जोग माता जी ने सो अज एक खालसा जी का सरजना दिवस है खालसा जी के सरजना दिवस विसाखी दे एस महान पवित्र परवदी समू संगतानू लख लख वदाई होवे विसाखी दा जोड मेला पहला तों गुरू करदे विच मनाया जानदा रहे है सब तों पहला जोड मेला सिख तरमदा जेडा है साथ संगत जी सोड़ा सव चोवी बिकरमी सम्मत पंद्रा सव सताथ ईसवी साननू स्री गोयदवाल साहब दी तर्तीते विसाखी वाले देन तान साथ गुरू स्री गुरू अमरदा साहब जी की परंप वित्र हजूरी विच सज्जेया सी ते ऐसे परकार ओदों साथ गुरू जी ने शेमी नियाबाद दी वाली दे जोड मेले वी प्रारंब कीते सान सो ओदों तों ही खालसा पंथ सिख पंथ दे अंदर ए जोड मेले दी प्रंप्रा अरंब होई सी सो आओ आज खालसा जी के सरजना दिवस दे मौके ते तकत सिरी केसगर सहीब विखे जुगो जुग अटालसात गुरू सिरी गुरू ग्रंथ सहीब सच्चे पात्षा जी ने तकता ते अमरत वेले प्रकाश मान होके दर्शनदारी बख्ष दियां जो सिरी मुखवाक दी दात बख्ष शकीती है संकेप जाई अक्री अर्थ वी चार दे नाल आपां जुड़िये उपरांत वे साख दी जो बारा मादी कथा है एदे नाल आपां जुणनदा जतन करांगे गुरू का पामन उपदे सर्वन करके लाहा प्राप्त करिये सरबात संकता मनोचित बिर्तिया गुर चरणा विच इकागर कर देया होया प्रेम सहत उचारन करो जी साथ नाम सिरी वाही गुरू आजदा पामन पुटर स्री मुखवाक साथ गुरू सच्चे पात्षा जी किर्पा करके तनासरी राग दे विच बक्षश कर रहने रागा दे सरूप दे हिसाब नाल रागा दे परवार दे हिसाब नाल तनासरी एक रागनी है जो के माल काउस्क राग दे परवार विचो मनी जन्दी है गुरू का बचन है राग माला विच दुतिया माल काउस्क आला पह संग राग नी पंचव था पह गोंड करी और देव गंदारी गंदारी सिहती उचारी तनासरी ये पंचोगाई इयी माल राग का उसक संगलाई माल का उसराग दे परवार विच्उं तनासरी ग्रीब नवाज जी ने सवाग। पंजमेस ़ूप शहीदा दे सrस्राज शान्ती के पुंजबाणी के बोहिद पर उपकारी साथ गुरू तानसरी गुरू अरजन देव सहब जी किरपा करके आपानू उपदेश बक्षश कर दे हाना जाकाओ हर रंग लागो इस जुग में हैं हजूर फुर्मारे ने जाकाओ हर रंग लागो इस जुग में हैं जाकाओ जेसनू हर रंग लागो हर जो सारिया नूँ हरे परे करनवारा हर जो सरभ व्यापक गहे हर जो दुखा नूँ हर नवाला है सो काउन Αकाल पुर्फ वाहिग्रू प्रमात्मा रांग तो अपाव है प्रेम जिसनु वाहिग्रू का प्रेम लग गया है एस जोग मैं है जोग दा अर्थ समा वी है जे में साथ जोग तरेता दौा पर काल जोग चार जोग ने ते जोग दा अर्थ संसार वी है जोग दा अर्थ जीव वी है पर करन मताबक अर्थ हमेशा टकाए जान देने एस जुग में हैं, कल जुग दे इस समें दे विच एस जुग में हैं, इस संसार विच जेसनु अकाल पुर्ख वाहि गुरू दे नाम दा प्रेम लग गया ओ असल दे विच सूरमा क्या जानदा है, ओ बहादर है, ओ सूरम गती वाड़ा है दुनिया ता सूरमा उसनु मान दी है, जेड़ा किसे बादशादी, राजे महराजे दी फाउज विच परती होवे ते मैदाने जांग विच बड़ी बहादरी नाल जूजन दा जज़बा रखदा होवे जेसे मान विच पै नहीं माउत दा, खौफ नहीं, डार नहीं शश्ट्रा दे वार सनमख होके चलन दी जीदी समरथा है, जीदा हाउसला है ते जेड़ा मैदाने जांग दे विच लखा दी गिनती दी वी प्रवादा कर देया होया जूजन दा, साथ संगर जी मान विच जज़बा रखदा हाउसला रखदा होवे दुनिया उसनू सूर मा कर दी है पर साथगरू गरीब नवाद जी गुरबानी विच ए पावन बचन फुर्मान कर देने सूरे एहना आखिय है, अहंकार मरह दुख पावे है आत करोद सियों लूज दे अग्या पिश्य दुख पावे है गुर्मत मताबक ओ सूर में नई जो के आपनी दुनियावी बहादरी ते दलेरी दे हंकार विच जूज के मर देने ते लोग पर लोग विच दुख पराप्त कर देने सूर मा काउन जेडा प्रमातमा दे नाम नाल जुडिया साथ संगत जी वाहिगरू का नाम जपना बड़ी वड़ी सूरम गती है आखन अवखा साचा नाओ नाम जपना सब नालों अवखा कार जै अमर्त वेदे दा ओ समा जदो स्रीर नू कुदर्ती ताउरते बहुती डूंगी नीद आउंदी है कोई मनोख रोगदा ग्रसया होवे सारी रात नीद नापवे पासे मारदा रहे अमर्त वेदे समेता कुछ समेली उन्नुमी टिकवी नीद आजान दी है ऐसी मिठी नीद दा त्याग करके जागना उठना ते मौसम दी प्रवाद ना कीते बिना इशनान करना ए कोई शोटी जी गलता नहीं कोई सूर्मा ही करेगा ना फेर इशनान पाणी करके वाहिगरू के नाम विच जुड़ना बंदगी विच जुड़ना कल जोगने समेदा ऐसा प्रवाव के जेडा मनदिया बिर्तियान नूँ बाणी पड़न विच नाम जपन विच लगणी नी देंदा टिकन नहीं देंदा ओस प्रवावनू पासे करके आपने चेतनू नाम सिम्रंदे विच जोड़ना इस सूर्म गती दा कार्ज है फिर माराज फर्मान कर दे के जिन्ना आपने मनदे नाल जुद करके मनदे फटे प्रापत कीती है ए अगली पंक्ती विच बचन आउन गे ओसूर में हाना सो ज्यादा विस्थार ना करिये जाकव हर रंग लागो इस जुग में है इस जगत विच इस संसार विच इस कल जुग दे समें विच जिसनों वाहिगरू दे नामदा रंग लाग गया प्रेम लाग गया सो कहियत है सूरा ओही असल विच सूरा क्या जन्द है ओही सूर्मा है ओही बहादर है ओही दलेर सूर्म गती वाड़ा है आतम जिने सगल वास्ता के आपनों नहीं जेत सके सकंदर वर्गयां दे किसे जगत दे विच चाल दे ने के जगत नू जित्या ओसने पर आपने मन उपर काबू नहीं पा सके दसम पाथशा जी की बाणी विच एक राजे दा जिकर आउंद है जो के शिव जी का अवतार सी राजा पार सनाथ एक लाख राजे उनने शोटे मोटे जित लए ते उनना सारे राजेयां नू जित के उसने राजसू जग कारंदा विचार बनाया ते उस राजसू जग दे विच जित्ते हुए राजेयां दी बली दिती जानी सी सियाने मंत्रियां वजीरा ने रुकना चाया के ऐसा नरसंहार राजा ना करे ते ओस वकत ओसनों में शिंदर नाथ दी शर्ण वे चुपे जया के जाओ उन्नों पुशके आओ उन्ने सिख्या दिती के एक राजा अजे ऐसा है जिन्नों तूं जेत नहीं सके जिन्ना चर उसनों नहीं जेत लेंदा उन्ना चर तूं राजसु जग करनदा हाकदार बाणी नहीं सके दा क्योंके एक वी आकी रह जावे ता राजसु जग करनदा हाकी नहीं पार्स नाथ कहिंदा जी दसो काउन है किते रहिंदा है मैं हुने फाउजा लेके चड़दा मेरे अगे लाख राजा नहीं ठैर सकेया ओधी की हैसित मेरे सामने होवेगी उन्नू मैं जितांगा मशंदर ने दस्या के नहीं ओ राजा बार के ते नहीं वासदा ते उन्नू जितन वास्ते आ तेरियां फाउजा दी लोडने पैनी ओ राजा तेरे स्रीर दे अंदर वासरे उन्नू कहिंदे ने मान जराय अपने मन अंदर चाती मार के वेख के ए तेरे काबू विच है तेरा कहना मन दै तेरे कंट्रोल विच है जदो अंतर मुखी हो के चाती मारी सोच जी आ गई के हाँ मन ता आ की हो या फिर दै ए ता काबू विच है या नहीं पर नाल ही डीग भी मार दिती के जिते मैं अइनी दुनिया जेतलई हो थे अपने मन नु जेतना केड़ा उखा मछिंदर कहिंदा मैं मी दावे करदा सा मन नु जेतन दे मेरे कुडों नी जितलई आ गया तूंके में जेतलवेगा डीग मार दिती पार सनाथने के जो इन जीत सको नह पाई तो मैं जरू चिता हे जराई एक अलगी तर पादशाई ने बचन उचारन कीते है जे मैं अपने मननों जितना सक्याता चिता बाल के अग सार के मैं अगनी विच बैठ के आतमदा कर लवागा सर के मर जामागा बड़े जतन कीते बड़िया तपसेंा कितिया बड़िया योग साथ ना कीतिया पर मन काबूना आया आखर कहना पह गया के मैं इन कहमौन जीतना साका अब मुरबाल पारख सब थाका अब मैं देख बनामों चिखा पैठों बीच अगन की सिखा चिखा बनाए सनान नहे करा साब तान बस्तर तलोना तरा बहुँ बिदलोक हटक कर रहा चटपट कर चर्णन पी गाहा मन दे हथों दुखी हो के दुनिया दा राजा पार सनाथ पामे शिवजी का अवतार सी पर फिर वी मन काबू दा आ सकन करके चिखा विच बैठके सडके मर गया सी यो आपने आपेनू काबू करना जेड़ा ए अउखाय साथ संगत जी ओ सूरमा है जेड़ा आपने आपेनू जेतलवे गुरू की किरपा नल ब्यांत ऐसे गुरमख प्यारे ने जेड़ा ने आपने मननू जितेया पूरन ताउरते आपने काबू विच कीता ते गुरू की या बक्षशा देनल इसमहान सूरम गती दी प्राप्ती कीती नानक सो सूरा वरियाम जिन विच्चों दुष्ट अहं करण मारेया ओ सूरमा है ओ जो जारू जोदा है जिनने मन विच्चों दुष्ट हं कारनू मार लेया मन विच्चों अगणा ते विकारादा खातमा कर लेया है यो आत्म जिने ओ सूरमा है जेड़ा आपने आत्मे नुँ जेत लवे सगल वासताक है सारी स्रिष्टी ही ओदे वासे वेच हो जान दी है पगी साथ संगत जी पर थरी नामदा एक राजा होया माने वेच ओदे वैराग आया जोग तारन कर लेया वेराग शतक नाम दा उसने एक ग्रांथ लिखिया ओदे वेच पंगती लिखी दो पंगतियानू इको वार लिखिया पर दो में वार ओना दी अर्थ वाख वाख कहिंदा है मानरे पजीता सब रेप जीते मानरे पजीता सब रेप जीते पहली पंकती मान रेप जीता एदा मतलब के जिनना चर मान रूपी दुश्मन एजिऊंदा ना साब रेप जीते उनना चर सारी दुश्मन जीऊंदे ने पर अगली वार बचन लिखिया के मान रेप जीता, जदो मान दुश्मन नू जेत लेया, ता समझ लओ के साब रेप जीते सारी दुश्मन जेत लेया, ते ए बचन ता सत्गरु नानक देव जी ने फरमाया है न, मान जीता है, जग जीत, जिसने अपने मान नू जेत लेया, उ अगल वासताक है, सारी स्रिष्टी ही माननों उदे वासविच हो जान दी है, जैसने माननों जेतलिया सरीर दे सारे इंद्रे उदे वासविच आ गए, साड़े इंद्रे ता साड़े कंट्रोल तो बार लेना, अखी वेखना रजियां बहुरांगतमा से, नाकना वज्जा वास बहुगांद सुबा से, साधी जीब ना रदिया, बहुप ओग बिला से, सो एस परकार साड़े इंद्रे वासविच नहीं, ए रसा का साविच दा उड़े फिर देने, पर जदो मानन वासविच आ गया ता साब इंद्रिया वासकार दितियो सत वंता साड़ा, जित लाइन त सत गुर पूरा भक्ष्या से सुण्मा शंद्रा नानक बोलाय, वसगत पंच करें, नह डोलाय, फिर में शंद्रनाथ वरग्यानू शंती प्राप्त होई सी, पूरे साथ गुरु तानसरी गुरु नानक देव साहिब जी, दसे पात्षाया ियां गुरु के पूरन सरूप, दसा पात्षाई दे प्रतक सुरूप जुगो जुग अटाल स्री गुरू ग्रांत साहब सच्चे पात्षाजी सो साथ संगर जी जिनने पूरे गुरू की शर्न लई जेडा सच्चे गुरू के लड़ लगा जदों गुरू की किरपा हो गई ता ओ आपने आपे नू जित के ते माननू नाम समरंदे विच जोड के पूर्ण सूर्म गती दे एस महान रुतबे नू प्राप्त करदा है ठाकुर गाई है आतम रंग एस नही रहा हूँ आली पंगती विच हजूर फरमाउंदे ने ठाकुर गाई है ठाकुर जो सारीयांदा मालक है सारीयांदा श्रोमनी है ठा उतपती करनवारा कू पलना करनवारा रू लैता करनवारा जो अकाल पूर खुवाई गरू है उस प्रमाघमा नू गाई YE उदे गुण गाई YE उदा नाम जपिये पर केवल उपरों उपरों नहीं आतम रंग, आतमा दे रंग नाल, अंतर आतमे दे प्रेम दे नाल, वाही गुर्शख प्यारे आपने आपनू गुरू की शर्ण विछ पाल इंदे ने, वु पामान पवित्र हो जान देने सरनी पामन जेडे गुरु की शर्ण विच पै जान देने नाम ते आमन गुरु की शर्ण विच पै के जो अकाल पुर्ख वाहि गुरु दे नामनू ते उंदे हान सहज समावन संग उसे हैजे ही सुबावकी ही सुते सिद्धी सुखेन ही सहज अवस्थादी प्राप्ति करके वाहे ग्रू के संगी ओके उस प्रमात्मादे विची समा जान दे उसे विची ही अपैद हो जान देने हार हार जान दूई एक है बेबिविचार कशना है जलते उपज तरंग जीओं जल ही बिखै समा है कलगी तर पाथशाई ने अपने खालसे प्रतिये बचन कीते के खालसा होवै खुद खुदा जिम खुबी खुब खुदाए आन ना मानना है आन की एक बिन सचे पात्षा है माराई ने बचन कीता के आतम रस जह जान ही सो है खालस देव प्रभ मह मो मह तास मह रंचक नाहिन पेव आतम एक रस नू जिसने जान लिया रहे तम रजादा विच परपा करे के गुर्मत नू कमा के ओ खालस शुद रूप है खालसा है ते पूज निक है ते कलगी तर पात्षा जी कहिंदे के ओस वेच मेरे वेच ते प्रमातमा वेच कोई फरक नहीं कोई पेन पेद नहीं यो सुते से दी प्रमातमा दे नाली समात जान देने गुर्मक पयारे रहाओ विस्राम दे के हजूर फुरमान कर दे हान जान के चरन वस है मेरा ही अरा गुरू की ये किर्पा सत संगत वेच आउना नाम सिमरनल प्रेम जुडना रहत मरजादा दी परपकता होनी अकाल पर खवाहि गुरू के परतक शुरूप सत गुरा दी किर्पा होनी ये सब को जी कि में होवेगा शाथ संगत ये इसलएब घुरू के चरना वीच अरदास बेंती करनी बण दी है घुरू के चरना वीच ने तया जो दड़िया करनी बण दी याने मेरे हर जीयो सब को तेरै वस असा जोर ना ही जे किशकर हमसा कह जो पावे तेवे बक्स गुरू के दरते आईए ते साथ गुरू जी प्रेरना देने के ए मांग मंगिये ए अरदास बेंती करिये ए पाथशा हे अकाल पुर्ख वाहि गुरू जी मेरे ते किरपा करो के जान के चर्ण वस है मेरे ही यरे जो आप जी के जान हन जान काउन जान दा अर्थ दास जान दा अर्थ पियारा जान दा अर्थ परमातमा दे साजे नवाजे गुरू मुख माराज ऐसे जेडे महातमा जान आप जी के साजे नवाजे ने उन्ना दे परम पवित्तर चरण मेरे हिरदे विच वास जान पाव के उन्ना की संगत में नू प्रापत होवे उन्ना दी संगत दा प्रेम जेड़ा मेरे हिरदे विच आके बन जावे क्योंके जना दी संगत जे प्रापत हो जावे न ता गुर्मका प्यारियां दी संगत विच मिलके ए देही पवित्तर हो जन्दी है साध कै संग नहीं कशकाल दरसन पेटत होत निहाल वडपागी साध संग प्रापत तेन पेटत दुर्मत खोई प्रबु दे साध जन्वार साधू जना दी संगत दे विच मिलके मैली मात जेडी मन दी ओ नास हुं दी है सरीर पवित्तर हो जान्दा है जान की तूर दे हो किरपा निदा हे किरपा दे निदान, किरपा दे खजाने, किरपा दे पंडार साथ गुरू जी सभगरो जी फिरमान करदेने के साधे बासते एही सब तों वड़ा सोख है सोख खखे दे अखर नू अंकड लगा हून करके ब्रह्मा नान दे सुखदा वाचक है माराज एदे विच्चुई लोग पर लोग दे सोख प्रापत हुंदेने के तेरे प्यारियां दी चरन तूर मिट जावे संत की तूर मिटे अग कोट संत परसाद जन्म मरन ते शोट गुरू प्यारियां दी चरन तूरी जेडी है पापां तो शुडा लेंदी है जन्म मरन तो शुटकारा हो जानदा है करोडा पाप मिट जानदे ने इसली साथ गुरू जी अपने प्यारियां दी चरन तूरी बख्षो उन्हादी संगत बख्षो उन्हादी चरणा दा आसरा बख्षश करो कि उन्हाद अंतर जामी पुर्ख बेदाते सर्दा मन की पूरे नानक दास इहा सुख मांगा मोको कर संतन की तूरे सुख मांग आपां गुरू के चरणा विच्चो निता प्रती मंगया करिये सामत देहो दयाल प्राब जित तुम्हे अरादा नानक मंगे दान प्राब रेन पग सादा पर साद पेखी नहीं साद केवल लबास दा नहीं साद केवल पखंडी ते दिखावी मातरदा नहीं साद ओ होवे जैसी के पाई गुरदास जी ने पर भाशा लिखी है के गुर्मुख साद असाद साद वखानी है गुरू की किरपा देना गुर्मुख बनके जिन्ना ने असाद नु साद लेया असाद है मान साद आख्या जन्द है साद गुरू जी ऐसे साद उजना दी संगत बख्षो चरन तूड बख्षो जिस करके मेरी भी आप जी दे चरना नल प्रीत जुड आवे मैं भी सिम्रण कर सका उनना गुर्मुख प्यार यां दे नाल मिलके ते मैं भी इस सूर्म गतीदी प्राप्ती जेडी ये पद्वी इनू प्राप्त कर सका सुए साद गुरू जी ने पावन हुक्मना में अंदर उपदेश फुर्मान कीता है आज वैसाख दी संग्रान दा पागा परिया धिहारा है जो तन साद गुरू अर्जन देव जी माज राग बारह माहा विच पावन उपदेश वैसाख महिने राही बक्षश कर रहे ने आउ तेसन आल आपनिया मन्चत बृतिया नो जोडिये सत नाम वाहि गुरू सहिब जी वैसाख तीरन क्यों बडिया तन साद गुरू अर्जन देव सहिब जी इस पावन हुकम नमे विच पूर्ण एस बारह महबाणी दे विच अलंग कार बन देने संसारक ग्रिस्ती जीवन दे विचों जे में ग्रिस्ती जीवन दे विच पती है और पतनी है ऐसे तरह अदे आत्मिक जीवन विच एस जग में पुर्ख एक है होर सगली नार सभाई पुर्ख रूप पती रूप एकको एक अकाल पुर्ख वाही गुरू है ते जिनने वी जीवने उस दिया सखिया उस दिया पतनिया रूपने आत्मा पत्नी है, प्रमात्मा पती रूप है और यो आत्मा दा प्रमात्मा देना ले मिलाब ए साठी जीवन दा मकसद है वैसाख, वैसाख महीने राही मारज उपदेश बक्षश कर देने के साठी ए मनुखा उमर मनो एक वैसाख दा महीना है एस मनुखा उमर रूपी वैसाख दे महीने वेच तीरन क्यो वंडिया वंडिया पाव विशडिया हो या जो पती प्रमातमा तो विशडिया हो या जीव आत्मा माहान तीरन क्यो ओ किवे तीरज तारन कारन उनना दे चेतनू तीरज किवे आवे तसली किवे आवे हाउसला प्राप्त हो वे माननों तसली के वे हो वे जिना परेम विशो हो जिना नो परमातमा दे प्रेम वल्लों विशोड़ा लगा होया है साथ संगत जी एकता है के माने वेच प्रेम हो वे पर विशोड़ा हो वे ओ फिर भी चंगा है उन्नों बिरहों क्या जन्द है पामना ता हुं उन्ना नू तीरज के में आवेगा उन्ना दी मुक्ती कदों होनी है उन्ना दा पार उतारा कदों होने जिन्ना दा प्रमातमा पती दे प्रेम वल्लों विशो लगा होया विशोडा लगा होया है के में तीरज आवे चेतनू कि में माननों शांती प्राप्त हो सकती है उन्हा जीव इस्त्रियां दे हर साजन पुर्ख विसार कैं हरी अकाल पुर्ख वाहि गुरू जो लोग पर लोग दा सजण है पुर्ख रूप है पती रूप है मालक रूप है परी पूर्ण है उस प्रमातमानों विसार के उसनों पला के लगी माया तो जिन्ना दे मना विच तोह रूप पाव वालशाल रूप माया ही लगी होई है ए जगत दी माया ही प्यारी लग दी है जदों असी माया अखर बोल देया ता साड़ी दृष्टी सामने साड़ी सोच विच चाटतान दौल्ट पैसा रोकड़ा आजन्द है सिर्फ एही माया नहीं एता माया दा केवल एक रूप है जाड़ अते चेतन माया दा विस्थार बहुत वड़ा साध संगत जी साड़े माया विच विश्या विकारा दा प्रबाव एवी माया है साड़े माया विच हंकार दा प्रबाव एवी माया है आद दुनिया दी चका चाट विच मन दा परचणा एवी माया है तन दौल्ट वी माया दा रूप है तेसारी जिंदगी अपा इसे ख्याल दे विची परचे रहने है माया माया के जो अदकाई विच माया पचे पची जाए पर असल विच माया है शाल रूप तोखा रूप वेखन नो प्यारी लग दी है मिठी लग दी है अनांद दायक लग दी है पर असल विच अनांद दायक है नहीं साथगरू गरीब नवाद जी ने गुरबानी दे विच ऐसे ऐसे बचन उचारन कीते ने कि फरीदा ए विस गंदला तरियां खंडल वाड जैर दियां गंदला खंडल पेट के रखिया हुई याने बार खंड होवे मिठी लग दी है अंदर ओदे जैर होवे माउत दा कारण बनेगी योँ ए माया शाल रूप है पापा बज होवे नाही मुया साथ ना जाई माया दे अनांद जेडे ने गल्त तरीक्या नाली प्रापत हुंदे ने ओत्रा प्रापत नहीं हो सकदे जदो मर जांदे ने ना तन दौलत दे रूप विच वी जेडी है नाल नी जांदी चेतन रूप विच वी ये नाल नहीं चल दी योँ ए वाडशल रूप है तोखा रूप है साननू ठाक लेन वाडी है माया होई नागनी जगत रही लपटाए इसकी जे सेवा सो करे तिसी ही कौफिर खाए योँ तोखा रूप माया जेडी है ए जना दे मान विच व्यापी होई है प्रमातमानू पला के कदे भी उना दे चितनू शांती नहीं आ सकदी किना किना रूपां विच ए माया व्याप दी है मारज कहिंदे कलतर जो करवाली इस्त्री है ए hurts माया रूप होके व्यापी होई है ए दे तू अगे वद्या होया जेडा परवार पुत्तिन या इतैया दिकले विय माया रूप हानES ते तान दौल्त रूप जेड़ा एभी माया रूप है इना दी मोविच जीव लगा रहें दैना माया खटनी ते यों आपने कार पर वार्दे वास्ते वर्तनी बहो पर पंच कर परतन लियावे सुत दारा पहयान लुटावे एता प्रमुख प्रमुख रूप कथन कीते ने इ सतान दौल्त वेच ते जेड़े अपने इस्त्रीत यां पुत्रा प्रवार विच जीवतू रचिया हुए ना पुत्र कलत्र ना संगता ना अंत चल दियां वेड़े पुत्रा ने नाल जाने ना इस्त्री ने नाल जाना है ना ही तान दौल्त तेरे नाल एस दुनिया तो ज करेंगा महराज केंदे हार अविनासी ओ हरी अकाल पुर्ख वाहिगरू जो अविनासी है जिस दा कले बिनाश नहीं हुंदा जो सदा एकरस काईम रहन वाला है काईम मकाम है ओ ओ परमातमा पाई तेरे सहाइक है जह मात पिता सुत मीत ना पाई मान उहा नाम तेरे संग सहाइ जिते कोई मददगार नहीं कोई बाँ फढ़न वाला नहीं ओ थे वाहिगरू सहाइक होवेगा जे तुम वाहिगरू का नाम जप्या होवेगा ओ दा नाम तेरी सहाइता करेगा जह मार्ग के गने जाहिना कोसा हर का नाम उहा संग तोसा जह पैड़ा महा अंद गुबारा हर का नाम संग उजियारा जहा पंथ तेरा कोना सन्यानू हर का नाम तेहनाल पशानू जहा महा पयान तपतबह काम तेह हर के नाम की तुम उपर शाम जहात रिखा मन तुझा करक है तहनान का हर हर अमर तबरक है पाई नाम का मालक जेडा नमी है ना वाहे गुरू ओही लोग पर लोग तेरा संग सहायक होवेगा हूर किसे ने नहीं होडा पलच पलच सगली मुई चूठे तंदे मो पर दुनिया दी हालत ता ए बढ़ी है के चूठे मो विच ते चूठे तंदिया विच पल्च पल्च के सारी दुनिया आत्म कमोते मर रही है पल्च दा अर्थ होना है साथ संगल जी उल्ज जाना अपराणिया माईया ताना तनिया कर दिया सान चरखा कतना तानना जदों तंद उल्ज जानी ते ओधा सिराना लबना ते ओता गासिद्धा ना होना नसा मारे जाना है की स्पलटा के दोत्वन फटंदें के तई पल्च गई है पल्च पल्च विह के बहुत ज्यादा फ़नों पल्च पल्च सगली मुई चूठे तंदे मो दुनिया दे तंदेवी चूठे जना दा फाड जेड़ा है ओ शोब रूप विच प्रापतार हो रही है एक सुहार के नाम बिना एक अकाल पुर खवाही गुरू के नाम तो बिना अग्या लई एह खोहे जेड़े कोई और अनेक प्रकार दे तर्म कर्म पामे कीते भी होन उन्दा जेड़ा फाड है अग्ये पर लोग विच तर्म राज दे दर्दे पहुंचनतों पहला पहला ही खो लिया जान्दा है पुराणा विच ए वरणन आउंदा है के जदों जीव आउ मेजदी नदी आगदी नदी ऐसे ऐसे बड़े ड्राउने ते दुखदाई मारग ने जीव आतमा उथे कर लूंदी है ता ओस वेले जाम दूत कहिं देने के फलाणे वेले जेड़े तर्म दा कामतूं पा खांड जो दीसा है ते नजाम जागाती लूट है नामतूं विहूने जेड़े करम तर्म कीते पेख कीते उना दा फाल ता जगात वजों टेक्स वजों रा विची जम दे दूत लोट लिए देने ते परलोग वेच तर्म राजे दे कोल जीव खाली आतों के पाउंच दे पुन्ना दा फाल ता पहला ही लुटिया गया रह गे बाकी पापा दा फाल दरका विच पैना पह गया ते चुरासी दे गेड़े विच पैना पह गया ओही बचनमाराज कर देने एथेवी के एकस हर के नाम बेन इक को एक अकाल पर खवाहे गरू के नाम तों बिना जिनने वी करम तरम कीते ने ओना दा फाल अगया लईया है खो है जाम दूत रस्ते वेची खो लेंदेने लुट लेंदेने एक नाम दी पुन्जी ही ऐसी है जिननों मन्ने मारग ठाक ना पाए कोई खो नी सकदा लुट नी सकदा गुर्म खा प्यारिया नाम जिपन वाड़ याँ दा परलोकनू जानदा सचखण नू जानदा रस्ता ही वक्रा है ओ ओस रस्ते ते जान दी नई पर नाम तों हुने बाकी करमा तरमादा फालता रा वेची कोल आ जान दा कोई फैदा ही नहीं हूंदा अगय जाके दाईयो विसार विगुचना दाईयो प्रेरक रूप नियंता रूप वाहि गुरू जो सार याँ दा प्रेरक रूप है पाईयो नूपला के खुवारी ही खुवारी हुंदी है विगुचना ही हुंदा है संसार विच वी खुआर होई दाए ते प्रलोग विच वी खुआर होई दाए जे अकाल पुर्खवाहिगरू दा नाम ना जपिये जे रबनु पलाशध ये जीवन विच प्राब बेन आवर ना कोई क्योंके प्राब जो सरभकला समराथ ते रख्यक रूप अकाल पर हुआ ही ग्रूँ एना, प्राब बेन अवर ना कोई ओस प्रभू तो बिना होर कोई नहीं है, पाव कोई बाफ अड़न वाला नहीं, कोई रख्या करन वाला नहीं, कोई लोग पर लोग दे सोख बख्षश कर नवाला नहीं उस परमातमा तो बिना, ते जिस परमातमा दी शर्न विच आये तो बिना, जिस दा नाम सिम्रण कीते तो बिना, पाई यो जीवन दा पार उताराई नी होना ता उन्नु पला के खुआरी ही खुआरी होवेगी ना। प्रीतम चरणी जो लगे ओ वाहिग्रू जो प्रीतम प्रीतम लफज दो अक्रादा समेल है प्रेय ताम प्रेय तो पाव प्यारा ते ताम तो पाव अतशे करके बहुत जियादा प्रीतम जो बहुता ही प्यारा अकाल पर वाहिग्रू है ओस वाहिग्रू दे चरणी जो लग प्रीतम प्यारे वाहि गृुँका प्रताक सुरूप जो संक्रू स्चे पातशा जीहान जेडे गृुकी चनई लगए प्यारे साथ कुरा दे तिन की निर्मल सोए ओना धी निर्मल सोए लोग पर लोग विछ निर्मल सोबबा हम धी ए सोईतों पाव कनसो भी कह लईये आपां ते सोईदा पाव सोबा भी है कनसोतों पाव खबर उना दी खबर भी दुनिया वेच निर्मल हुं दी है के लोक उना नू सतकार नाल जाद कर देने लगे ने ना गुरू के चरणी आत सतकार जोग पंज प्यारे सहबान ते किन्नी निर्मल सोबा हो गई के कौम दे शरोमनी बन गए कौम दे शरोमनी सो सतकुरू सचे पाथशा जी ने उनना पंजा प्यारे नू सजण वाले सतकुरा ने खोद उनना पंजा अगे सीस चुका दिता ते जो अमरत दी दात तिना नू बक्षी सी ओ सीस चुका आके गाले विच पला पाके ओ दात सतकुरा ने प्रापत कीती सी थोड़ी जी मैं बेंती करदा जामा जदो पंजा नू अमरत शका दिता सी खंडे बाटे दा पांच ककारी रैत बक्षी शकार दिती सी पांच प्यारे दा खिता सी ता साथ गुरू हजूर ओना दे अगे आप हाथ जोड़ गाल पला पा खड़ गए सन ते बेंती रूप बचन कीता सी के अमरत मैंनू मी देओ गुरू खाल साजी गुरा आख्या पंजा पे आ रहानू मैंनू नाम दे रंग दी चड़े रंगड़ा मैं भी मानना रभी हुदा रहानू मैंनू भी अमरत दी दात बक्षो इते आस दस्दा के पहला ता सिंग हैरान होई सी बेंती कीती सी माराज असी संसारक जीव तोच आप जी सर्बकलास मराथ ए बक्षिश आप जी ने ता किरपा करके कीती है ते हुण कैसा अजीब बचन कर दे ओ ता माराई ने बचन कीता सी गुरू खाल सा खाल सा गुरू अब ते हुए ऐसी बिद शुरू खाल सा गुरू रूप होवेगा, गुरू खाल से विच वर्तेगा, होन तो ऐसे बिली शुरू होवेगी, ए अधकार तो अडे कोल होवेगा, तो आनू अधकार दे के होन बेंती रूप करके तो अडे कोलों ए दात मंग दे या, ते जदो अधकार दी गल आई, ता अधकार व वो बेतारियानो जदो ये बचन होया कलगी तर पाथ शाजी ने होर बदेरे निमरता विचिया के सी चुकाया सी ते बचन की ता सी गोविंद आखेया रब गवाल एलो की ते कौल मैं तोड़ने बादियांगा तुसा अमरतलाई पांच सीस देते मैं सारा सरबंस लुटा दिय आगा ऐसी वे बढ़स ये फिर अपना सरबांस पेटा करन बचनक निर्मल सुब्च रिफ जे प्रीतम चरणी जो लगए तिनकी निर्मल सुब्च फिर जट्राई चरणी जेडे लग गए प्रीतम प्यारे वाहिग्शू के नाम भूपी चरणना ऐ जड़ जिडए लोग प प्राब बेनती प्राब मिलो हो प्रापत हुए प्राब जी एस जीवन विच मनू मिलपवो प्रापत हुए माराज सो प्रापत हुए प्रावशेश करके प्रापती ओ जावे आप जी कि आप ही किरपा करके में इनू मिलो मेरे जीवन दी इच्छा है कि मेरे अंतर लोचा मिलन की प्यारे क्यो पावा प्राबतो है कोई ऐसा सजण लोड लहो जो मेले पृतम मोहे मैं मिलना चाऊने एसे जीवन विच प्रापती हो जावे कहत कबीर सुनो हुरे संतों खेत ही करहो निवेरा अब की बार बक्स बंदे को बहुरना पवजल फेरा नानक जाचक दर तेरे प्राब तुदनु मंगे दान माराज तेरे दर्दे मंगते या पिखारी बढ़के तेरे दर्दे मंगण आ होर नहीं कुछ मैं तेरे कोड़ों मंगदा तैनु मंगदे या दान विच के तुम ही मिल तेरी प्रापती हो जावे आप ही करपा करके मिलना करो है काल पुर्ख वाही ग्रू जी वैसाख सुहावा तां लगए क्योंके मनुखा जीवन रूपी वैसाख दा मीना तां ही सुह जे करके एस जीवन वेच ओ अकाल पर खुवाही ग्रू मिल जावे संथ शाज चेत रूप संत एथे तते दे अखरनू, अउंकन लगा होया, तते अखरनू, ए एक खोएक अकाल परख वाहिग्रू का वाजक है, संत हार, हरी अकाल परख वाहिग्रू जो संत शानत रूप है, सात चेतन अनन्द रूप है, जे ओ वाहे गुरू मिल जावे एस मनुखा जीवन दे वेच ता ए मनुखा जीवन रूपी वैसाखदा महीना सोब बावारा है ता ए सुहामणा है ते ता ए लोग जपिये गुरू की बक्षशकीती मर्यादा दे तारनी बढ़िये गुरू के चरणा दे नल जुडिये ता जना दिवसाथ संगत जी ए साधा दिहाडा मनाया दूरों दूरों चलके गुरू के दरते आउना ता दी सफला होवेगा जे आज दे देन एत्थों विशेश ता उरते गुरू का हुकम होया उस दी पालना करिये ता ओ हुकम अराम विच भी बेंती कीती फिर दो रादिया ह हुकम एस जगाते खड़के कलगी तर पाच्छे ने समुच्चे पंथ प्रती कीता सी के प्रथम रहत जह जान खंडे की पाहल शके सोई सेंग परदान और ना पाहल जो लए खंडे बाटे दा अम्रत शकना पांच कारी रहत विच त्यार पर त्यार होना पांच बाणियां क अम्रत शक्य कलगी तर पाच्छाइदियां खुशियां प्राप्त करिये गुरू के खाल से सजिये गुर शबदी गुर इतियास दी विचार कर दियां दास पासों हो यां अनेका पुला चुका दी खिमा बक्षणी फिर समुच्चियां संगतानू सो तक तसरी के सगर जी के समुच्चे प्रबंद वल्लों समुच्ची गुर्द श्रोमनी गुर्दवारा प्रबंद कमेटी वल्लों सिंग सहबाना वल्लों दम्दमी टकसाल वल्लों सारियां संकतानू खाल साजी के सरजना दिवस्दी लख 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 वदाई होवे दो पंगतियां पढ़के फ साख सुहावाता लग गय जा संत पेटै हार सोए वाहि गुरुजी का